नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस Video में हम बात करेंगे कि क्या एक्सेसिव चाय या coffee लेने से weight gain हो सकता है या नहीं। वेल, सबसे पहले समझिए कि चाय और coffee में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं और ये दोनों ही बहुत डिफरेंट तरीक़ों से बनाई जा सकती हैं। चाय और coffee में अगर आप शुगर डाल रहे हैं तो डेफिनेटली शुगर्स का weight gain के ऊपर फ़र्क पड़ता है। जितनी ज़्यादा शुगर इंटेक होगी उतना weight gain होने की टेंडेंसी रहेगी। तो अगर आप इसमें शक्कर डालकर बहुत बार दिन में चाय या coffee ले रहे हैं देन डेफिनेटली ये एक weight gain होने का कॉज बन सकता है। अगर आप चाय और coffee दूध के साथ ले रहे हैं और वो मिल्क हाई फैट है, या आप coffee में एक्स्ट्रा फ़ैट डाल रहे हैं या क्रीम डाल रहे हैं, या आप कंडेंस्ड मिल्क या पाउडर्ड मिल्क का यूज़ कर रहे हैं, तो इन सब में भी कैलोरीज ज़्यादा होने की वजह से आपको weight gain हो सकता है। अगर आप वेट लूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं तो मीठी और मिल्क वाली हाई कैलोरी टी से आपको weight loss करने में मुश्किल आएगी। इसके अलावा जो सेकंड पार्ट है ऑफ कंसिडरेशन है वो है चाय और coffee में जो Caffeine है उसकी क्वांटिटी का। coffee में Caffeine कुछ ज़्यादा रहती है, जितनी कॉन्सेंट्रेटेड या डार्क coffee होगी उतनी उस Caffeine की क्वांटिटी ज़्यादा होगी। और coffee के अलावा बाकी बहुत सारे ड्रिंक्स हैं जैसे कि सॉफ्ट ड्रिंक्स, energy drinks जिसमें Caffeine ज़्यादा रहती है, तो इनसे भी आपके weight loss में फ़र्क पड़ सकता है। Caffeine बॉडी में बहुत तरीक़ों से एक्ट करती है। अगर आप दिन भर बहुत सारी क्वांटिटी में Caffeine ले रहे हैं अलग-अलग फॉर्म्स में, तो इसकी क्वांटिटी ज़्यादा होने की वजह से ये आपकी फूड क्रेविंग बढ़ा सकती है, यानी कि आपकी बॉडी में खाना खाने की इच्छा बढ़ती है जिससे कि weight gain हो सकता है। Caffeine से आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म चेंज होता है, आपकी इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ सकती है जिससे भी फ़ैट के स्टोर्स बढ़ते हैं। Caffeine आपके बॉडी में स्टीरॉइड्स की क्वांटिटी को बढ़ा सकती है जिससे अगेन weight gain होता है। सो अगर आप कैफीनेटेड ड्रिंक्स ले रहे हैं तो कोशिश कीजिए बहुत कम क्वांटिटी में लें, और अगर अवॉइड कर सकते हैं तो इन्हें अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। अगर आपको चाय या coffee की हैबिट है तो इसे हेल्दी फॉर्म्स में कन्वर्ट कीजिए। आप मिल्क टी के बजाय green tea ले सकते हैं या black tea ले सकते हैं, विद जो टी की क्वांटिटी है उसे कम रखिए और इनमें शक्कर का यूज़ ना कीजिए। आर्टिफिशियल स्वीटनर्स के भी अपने साइड इफ़ेक्ट्स हैं, सो कोशिश कीजिए कि रादर देन नॉर्मल शुगर से आर्टिफिशियल स्वीटनर्स की तरफ शिफ्ट करने के बजाय आप विदाउट शुगर ही ये ड्रिंक्स लीजिए। coffee अगर लेना चाहते हैं तो अगर आप विदाउट मिल्क लें, ब्लैक coffee लें और coffee की क्वांटिटी बहुत कम रखिए और दिन में एक या दो बार ही लीजिए, बार बार इसे कंज्यूम ना कीजिए। हाई कैफीनेटेड ड्रिंक्स जैसे energy drinks आजकल बहुत पॉपुलर हैं। लोग इससे मानते हैं कि उनकी एनर्जी बढ़ेगी, वो और ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी कर पाएंगे जिससे कि नेट weight loss होगा। तो ऐसा लगभग नहीं होता। एज सच Caffeine का weight loss के ऊपर कुछ भी देखने में डेफिनेटिव एविडेंस नहीं है। सो Caffeine को weight loss करने के मकसद से ना लीजिए। वी होप के Video देखकर आपको चाय coffee का और उसका weight loss का रिलेशन कुछ समझ में आया होगा और आप अपने वेट को बेटर मेंटेन कर पाएंगे। Thank you.